साथियो क्या आप जानते हैं हमारे देश में आर्थ्राइटिस के एक करूड से जादा पिसेंट और सियाटिका के 10% व्यक्ति पीडित हैं सियाटिका बहुत कॉमन अगर देखें तो 25 वर्ष से लेकर 45 वर्ष के लोगों में जिनका स्टिंग का कारिय होता है बैठने का बहुत कॉमनली इससे प्रभावित हो जाते हैं और उसके निराकरन के लिए वो एनालजैसिक का इस्तमाल करते हैं जिसके लंबे समय में लिवर्ष के लिए बहुत हानिकारक प्रभाव देता है इन सबसे हरबल ओसदी के माध्यम से हम कैसे अपने आपको ठीक रख सकते हैं एक प्लांट की चर्चा करेंगे जिसको निरगुंडी सैफाली या समहालू के नाम से हम जानते हैं इसको विटेक्स निगुंडो के नाम से जाना जाता है यह वर्बिनेसी कुलका है इसका प्रोपेगेशन सीड के माध्यम से और कटिंग के माध्यम से हम लोग कर सकते हैं कमपाउंड इसके लीव्ज होते हैं जैसे कि आप देख रहे हैं तीन से पांच लीफलेट्स इसके अंदर पाई जाती हैं और इस प्लांट के विभिन पार्ट होल प्लांट वैसे तो यूज किया जाता है होल प्लांट और उसमें लीव्ज तने की छाल बीज आधी इस्तमाल क किये जाते हैं इसके अंदर वोलेटाइल ओल होता है एलकलॉइड विटामिन सी करोटीन फ्लावनाइड टैनिक एसिड पाए जाते हैं जिसकी कारण इसकी थर्मोजैनिक एकस्पेक्टोरेंट एंटिपारेटिक प्रोपर्टी होती है और रूमेटिजम से बहुत लोग प्र इस्तमाल करते हैं ब्रॉंकाइटिस हो सिप्लीनो मिगेली हो लेप्रोशी की समस्या हो या फिर कुछ एजिंग के कारण भी डलनेस ओफ येरिंग हो जाती है सुनाई कम देता है ऐसे कि इसमें इसके पत्रों का सुरस बना कर छान कर कान में दो से तीन डॉप दिन में दो से दालना चाहिए गठिया के रोग हो चाहे सिलिब्डिस की समस्या हो कहा ये गया है कि सर्व वात रोग हर कटी इस्वीं की नाम से जानते हैं उसमें भी इसका इस्तमाल किया जाता है तो मेल और फिमेल इनफर्टिलिटी को भी ये ठीक करता है और कई बार प्रिमेंस्ट्रोल सेंड्रोम जिसके कारण बेहनों में चिड़ चिड़ाहट उनके वैभार में आ जाती है और काम में मन नहीं लगता है हलका सा बुखार बना हुआ रहता है इस तरह की भी समश्चाएं होती है उसमें इसके पत्र का डिकॉक्षन देना चाहिए यह हर प्रकार के सीत ज्वर और विसम ज्वर में इसके पत्र का चून बनाकर मधू के साथ सेवन कराना चाहिए और गठिया के रोगों में इसकी जो मूल होती है इसकी जो जड़ होती है उसका डिकॉक्षन पिलाना चाहिए और सियाटिका, स्लिप डिस्क इन सब की समश्याओं में इसके अगर ताज पत्र मिल जाएं तो उसका सुरस बनाकर मधो के साथ सेवन कराना चाहिए इसके भीजो का इस्तमाल अस्थमा में, डिस्पेपसिया में और इन्फलामेशन को कम करने के लिए किया जाता है इस plant का अगर हम अच्छे से पहचान लें उप्योग करें मधू के साथ या फिर इसके अंदर जो volatile होता है oil इस plant के पास आप बैठ जाएए बैठ ने मात्र से आपकी healing स्टार्ट हो जाएगी यह भी एक देवियगुन इस plant के अंदर है तो यह plant अपने आप में बुखार के लिए और पेन किलर का कारे करने वाला plant है और पेन किलर की side effect जो आ रहे हैं उनसे आप अपने आपको बचा सकते हैं और अपनी health का अपनी स्वास्ते का संरक्षन सही तरीके से कर सकते हैं इस plant को आप अपने घरों में लगा सकते हैं गमलों में लगा सकते हैं और आसानी से इसको हम conserve कर सकते हैं आपकी कोई suggestion हूँ तो आप हमें लिख कर अपनी suggestion बेश सकते हैं अगली वीडियो में फिर मिलेंगे आप सभी का धन्यवाद प्रणाम